हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सारे? मैं विक्रम, आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियोस में हम आज बात करने वाले हैं आपके एनीमल हस्बेंड्री डिप्लोमा और डेयरी टेक्नोलॉजी डिप्लोमा दोनों ही कोर्सेज़ के बारे में। तो इन कोर्स की जो काउंसलिंग है उसकी डिटेल में जो है रूल बुक आपके यहाँ पर आ चुकी है, तो उसको हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी कैटेगरी मतलब कितने नंबर से ज़्यादा वाले स्टूडेंट यहाँ पर काउंसलिंग करवा सकते हैं, काउंसलिंग की डेट क्या है, आ, कब आपको जो है कि अपना अलॉटमेंट लेटर मिलेगा और फीस कितनी है और कब जमा करनी है, और क्या कोई नए कॉलेज यहाँ पर ओपन हुए हैं या नहीं, ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो समय न गंवाते हुए सीधे हम वीडियो की ओर बढ़ते हैं। तो गाइस, सबसे पहले जो एनीमल हस्बेंड्री डिप्लोमा स्ववित्तीय और निजी, यानी कि जो एनीमल हस्बेंड्री डिप्लोमा आपके गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेज और डेयरी टेक्नोलॉजी डिप्लोमा जो आपके प्राइवेट कॉलेज हैं उनके लिए काउंसलिंग यहाँ पर हुई है। तो इसके लिए एनीमल हस्बेंड्री और डेयरी टेक्नोलॉजी डिप्लोमा entrance test 2023 में आप आ, शामिल हुए थे, तो उसके काउंसलिंग के बारे में यहाँ पर जानकारी है। आ, तो ये सबसे मेन गाइस कि ये काउंसलिंग आप कहाँ करवा सकते हैं, तो ये काउंसलिंग के लिए आप W W N D V S U dot O R G और W W W dot crisp online service dot com के माध्यम से आप सम्मिलित हो सकते हैं। तो गाइस, इन काउंसलिंग के इन वेबसाइटों जो साइट हैं या वेबसाइट, इनके माध्यम से आप काउंसलिंग करवा सकते हैं। ठीक है, अगर हम सभी यहाँ पर अगर हम बात करें कौन से स्टूडेंट फ्री और पेमेंट शीट में एडमिशन ले सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर स्पेशल जो है कि कोई भी यहाँ पर प्राप्तांक के लिए लिमिट नहीं रखी गई है। वो सभी कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्ज़ाम में सम्मिलित हुई है हुए हैं वो सभी यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। गाइस ये पहली बार हुआ है कि फर्स्ट काउंसलिंग में ही वो सभी कैंडिडेट्स को प्राथमिकता दी गई है जो एग्ज़ाम में यहाँ पर शामिल हुए थे। काउंसलिंग की अगर डिटेल में अगर हम बात करें तो आपके यहाँ पर आ, दो चरणों में काउंसलिंग होना है, क्यों आ, हर बार जो है कि तीन चरणों में काउंसलिंग होती है, यहाँ पर दो चरणों में आपकी काउंसलिंग होना है। आ, पहले चरण की अगर हम बात करें, रजिस्ट्रेशन जो आपकी 25 दस दो हज़ार तेईस से चल के इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक चलेंगे और ऑनलाइन जो आपके अलॉटमेंट लेटर है दो ग्यारह दो हज़ार तेईस को यहाँ पर मिलेंगे। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर आप करवाना चाहते हो तो तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस से छः ग्यारह दो हज़ार तेईस और सात ग्यारह दो हज़ार तेईस, यानी कि तीन दिन आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेंगे। और अपग्रेडेशन अगर आप करवाना चाहते हो तो तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस से आठ ग्यारह दो हज़ार तेईस के बीच आप अपग्रेडेशन भी करवा सकते हैं। और ये गाइस अपग्रेडेशन का भी हमने डिटेल में वीडियो यहाँ पर आपको दे रखा है, पहले पुराने वीडियोस, तो उनमें जाकर के आप अपग्रेडेशन के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। अपग्रेडेशन के पश्चात रिक्त सीटों की जानकारी अगर हम बात करें तो ये आपको ग्यारह ग्यारह दो हज़ार तेईस को यहाँ पर मिल जाएगी। अगर द्वितीय चरण में रिक्त सीटों की अगर हम बात करें तो ये अगर सीट अगर रहेगी, रिक्त सीट अगर रहने पर तेरह ग्यारह दो हज़ार तेईस से काउंसलिंग होके अट्ठारह ग्यारह दो हज़ार तक तेईस तक आपकी काउंसलिंग चलेगी। और इक्कीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को आपको यहाँ पर आवंटन जो अलॉटमेंट लेटर है वो आपको यहाँ पर प्राप्त होंगे। बाईस, तेईस और चौबीस को यहाँ पर ग्यारह बजे से शाम चार बजे तक आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कॉलेज में उपस्थित होना होगा। और आगे भी अगर हम बात करें तो गाइस यहाँ पर जो आपको काउंसलिंग करवानी है तो उसके लिए हमने बताया है कि आपको W W W N D B S C dot O R G और W W W crisp online service dot com के माध्यम से आप काउंसलिंग करवा सकते हैं। और गाइस यहाँ पर अगर हम बात करें पेमेंट शीट पर अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप जब रजिस्ट्रेशन करवाते हैं काउंसलिंग के लिए तो उसमें पेमेंट शीट का ऑप्शन भी यहाँ पर फिल करें। और ये मेन गाइस अगर अपने अगर अपना ऑनलाइन फॉर्म अगर फिल करते समय, यानी कि हम बात कर रहे हैं ADDT के जो एप्लीकेशन फॉर्म जब आपने डिप्लोमा एंट्रेंस एग्ज़ाम का ऑनलाइन फॉर्म जब फिल किया था तो उनमें भी आपको ऑप्शन मिलता है कि क्या पेमेंट शीट पर एडमिशन लेना चाहते हो। यदि वहाँ पर आपने हाँ किया है तभी जाकर आपको यहाँ पर भी एडमिशन पेमेंट शीट पर आप लेना चाहते हो तभी भी यहाँ पर आपको मिलेगा। यदि कोई भी कैंडिडेट्स एक बार यदि रजिस्ट्रेशन करवा लेता है तो उसको बार अगर अगले चरण में रजिस्ट्रेशन करवाने की ज़रूरत नहीं रहती है। यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपको अगर सीट अलॉट हो जाती हैं और आपके पास डॉक्यूमेंट अगर नहीं रहते हैं तो आप जो है कि आपका जो है कि सीट आवंटन निरस्त कर दिया जाएगा और अगले चरण में आप प्रवेश हेतु भाग नहीं ले सकते। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की अगर हम बात करें कि कौन से कॉलेज वालों का कहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अगर हम बात करें एनीमल हस्बेंड्री जबलपुर, भोपाल, मुरैना और रीवा, इन कॉलेजों का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका जबलपुर कॉलेजेस में होगा। पशु चिकित्सा पशुपालन महाविद्यालय जबलपुर, ओके। अगर यहाँ सॉरी मुरैना तक, जबलपुर, भोपाल और मुरैना तक का। और बात करें रीवा और जो आपका ग्वालियर कॉलेज है, गौरमी भिंड कॉलेज है, इनका जो वेरिफिकेशन आपको रीवा में होगा। और एनिमल हस्बेंड्री कॉलेज महू और इंदौर है आपका, धौलखेड़ी विदिशा है। और आपका जो एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा कॉलेज जो आपका सेंधवा का है। तो ये जो आपका वेरिफिकेशन आपका जो है कि पशु चिकित्सा पशुपालन महाविद्यालय महू में आपका वेरिफिकेशन यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे।
ऑनलाइन अगर काउंसलिंग की आप स्टेप अगर हम बात करें तो ऑनलाइन आपको पंजीयन करवाना होगा तो उसके बाद आपको यहाँ पर पंजीयन के लिए कुछ शुल्क जो आपका रहता है दो सौ ढाई सौ रुपये वो आपको यहाँ पर पे करने होंगे। उसके बाद आपको ऑनलाइन अलॉटमेंट लेटर यहाँ पर आपको प्राप्त होगा। अलॉटमेंट लेटर आपको मिलने के बाद कॉलेज में आपकी उपस्थिति होगी, वहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। साथ ही में प्रवेश शुल्क जो आपकी जो रहती है वहाँ पर भुगतान की जाएगी। अगर आप प्रवेश के पश्चात अपग्रेडेशन करवाना चाहते हो तो उसका विकल्प भी आप प्रस्तुत कर सकते हैं। और यहाँ पर जो दिया है कि ऑनलाइन पंजीयन की हम बात करें तो ऑनलाइन पंजीयन समस्त श्रेणी के अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में सम्मिलित होने के लिए वेबसाइट पर ऑनलाइन पंजीयन कराना अनिवार्य है। पंजीयन हेतु कोई शुल्क दे नहीं। सबसे मेन जानकारी आपकी ये है कि आप यदि पंजीयन करवाते हो तो इसके लिए आपको कोई भी फीस यहाँ पर देने की ज़रूरत नहीं है। और हर बार जो गाइस आपके यहाँ पर ढाई सौ रुपये यहाँ पर पंजीयन शुल्क लगते थे, जो कि इस बार यहाँ पर आपके नहीं लगने वाले हैं। ओके, अगर आगे अगर हम बात करें फीस की तो फीस भी यहाँ पर आपके यहाँ पर गाइस आपके रजिस्ट्रेशन के लिए आपको कोई भी यहाँ पर फीस पे कर नहीं करनी होगी। रजिस्ट्रेशन आपका अलग होता है। आ, लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें कि आपका यहाँ पर जब आप चॉइस फिलिंग यहाँ पर करेंगे अपने कॉलेज वाइज तो आपको यहाँ पर तीन सौ छाछठ रुपये यहाँ पर पे करने होंगे। यहाँ पर गाइस रजिस्ट्रेशन के लिए हर बार से कोई फीस नहीं रहती है, वहाँ पर थोड़ा हम कंफ्यूज थे, तो इसलिए हम आपको बता दें कि आपको जो तीन सौ छाछठ रुपये जो है आपको पे करने होंगे जब आप चॉइस फिलिंग करके लॉक कर देते हैं। अगर ये आप पेमेंट नहीं करते हो तो आपकी चॉइस फिलिंग नहीं होगी और आपका जो है कि यहाँ पर काउंसलिंग में आप भाग नहीं ले पाएंगे। तो तीन सौ छाछठ रुपये आपको यहाँ पर पे करने होंगे, तभी जा कर के आपका काउंसलिंग आपकी कंप्लीट होगी। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर डॉक्यूमेंट के लिए कि आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तो आपको सबसे पहले ADDET एग्ज़ाम 2023 की अंक सूची आपके पास होना चाहिए, टेंथ और ट्वेल्थ की मूल अंक सूची, चरित्र प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, अंतिम अध्ययन संस्था के प्राचार्य का स्थानांतरण प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, और विश्व यदि आपको उसे महाविद्यालय में दाखिला लिया है तो उसके उसका माइग्रेशन आपका सर्टिफ माइग्रेशन प्रमाण सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। तत्काल की चार पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो जिसके पीछे अभ्यर्थी अपना नाम लिखेंगे, और यदि आपके जाति प्रमाण पत्र लागू होता है तो वो आपको यहाँ पर लगाना है। ए डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट में अगर आप आते हैं तो वो भी आपको यहाँ पर लगा सकते हैं। मध्य प्रदेश का मूल निवासी यहाँ पर ज़रूरी है, और यदि बारहवीं के बाद अंतराल हुआ हो तो उसका गिफ्ट सर्टिफिकेट भी आपका यहाँ पर लगेगा। पंजीय चिकित्सक द्वारा जारी रक्त समूह का विवरण और स्वास्थ्य प्रमाण पत्र भी आपका यहाँ पर लगने वाला है, और माता पिता की आय सर्टिफिकेट जो एक अप्रैल 2022 से लेकर इकतीस मार्च 2023 तक के लिए होना चाहिए। ऑनलाइन आवंटन का प्रिंट आउट यहाँ पर आपके पास होना चाहिए, जो आपको सीट अलॉट होती है उसका आधार कार्ड और सभी मूल दस्तावेजों की दो छाया प्रति भी आपको साथ में लाना अनिवार्य है।
फ़ीस की अगर हम बात करें गाइस तो फीस आपकी यहाँ पर जैसा कि आपको पता है आपके जो सेमेस्टर वाइज आपकी यहाँ पर होती हैं और आपका यहाँ पर हॉस्टल फीस नहीं रहती है, क्योंकि आपको हॉस्टल यहाँ पर अलॉट नहीं की जाती हैं, तो सेमेस्टर वाइज आपके होते हैं। अगर फर्स्ट सेम की अगर हम बात करें फ्री शीट में तो पचपन हज़ार छः सौ चालीस और पेमेंट शीट में पचहत्तर हज़ार छः सौ चालीस यहाँ पर आपके होते हैं। फर्स्ट ईयर सेकंड सेम और सेकंड ईयर फर्स्ट सेम और सेकंड सेम तीनों में आपको पैंतालीस हज़ार सात सौ पचास फ्री शीट में और पेमेंट शीट में छः पैंसठ हज़ार सात सौ पचास यहाँ पर तीन बार करके यहाँ पर पे करने होंगे। जो आपका फर्स्ट सेमेस्टर की फर्स्ट जो फीस है वो आपको एडमिशन के दिन ही यहाँ पर अपने कॉलेजेस में जमा करने होंगे। यहाँ पर गाइस कॉलेज में जो आपके खाता विवरण, अगर बैंक ड्राफ्ट तैयार करने का विवरण जो है सभी यहाँ पर जानकारी दी है, तो आप जो है कि यहाँ से जा कर के देख सकते हैं। और ये जो है आपको पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी N D S U Nanaji Deshmukh veterinary science university की ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो आप वहाँ से जा कर के भी ये देख सकते हैं। तो सीटों का गाइस हमने पहले आपको बता दिया है कि सीटें इस किस प्रकार रहने वाली हैं। तो फ्री सीटों की अगर हम बात करें तो कुल मिलाकर आपकी अस्सी सीटें यहाँ अस्सी अस्सी सीटें हर कॉलेज में फ्री सीट के नाम पर रहने वाली हैं और पेमेंट शीट के नाम पर आपके सभी कॉलेज में बीस बीस सीटें यहाँ पर दी गई हैं। तो ये है गाइस सभी प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं नई वीडियोस के साथ, तब तक धन्यवाद। आप चैनल सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी नई वीडियोस रहे तो उसे आप मिस न कर पाएँ। Thanks for watching.